हेलो बच्चों, I am archanachoudhary. हम पढ़ रहे हैं सेल के बारे में। आज का टॉपिक है structural organisation of the cell, plasma membrane और Cell Membrane. Plasma membrane cell की बाउंड्री बनाती है, सेल की बाउंड्री बनाती है। ये बाउंड्री जरूरी है क्योंकि सेल का जो मटेरियल है, लिविंग सब्सटेंस है, वो जेल टाइप है। अगर Cell Membrane नहीं होगी तो ये फ्लो आउट हो जाएगा, तो सेल की एंटिटी कहाँ बची? सेल में आउटर मेम्ब्रेन सेल वॉल भी मिलती है जो एक रिजिड बाउंड्री बनाती है, सेल वॉल बनाती है rigid boundary. This is the outermost covering of the cell that separates the content of the cell from external environment. मतलब जितना भी इसका सब्सटेंस है, जो भी इसका लिविंग कंटेंट है, वो एनवायरनमेंट से अलग रखती है। मतलब सेल की एंटिटी को बनाए रखने के लिए Cell Membrane जरूरी है। The plasma membrane allow और permit the entry and exit of सब material in and out of the cell. कुछ मटेरियल सेल के अंदर आ सकते हैं और कुछ बाहर निकल सकते हैं। मतलब ये सेलेक्टिव परमेबल है, सेलेक्टिव परमेबल। सेलेक्टिव मतलब सेलेक्ट करती है, चूज करती है कि किन सॉल्यूट को अंदर जाना है और किन सॉल्यूट को बाहर निकलना है। इसलिए यह है एक selective permeable membrane. It also prevent movement of some other material. The cell membrane therefore is called a selectively permeable membrane. Some substance like carbon dioxide or oxygen can move across the cell membrane by the process called diffusion. Diffusion की प्रो-, diffusion की प्रोसेस से कुछ carbon dioxide and oxygen molecule को ही परमिट करती है अंदर जाने के लिए। What is diffusion? Diffusion movement of substance from its higher concentration to its lower concentration called diffusion. मतलब हाई कंसंट्रेशन से उसके लो कंसंट्रेशन की ओर किसी सब्सटेंस का जाना क्या होता है? Diffusion. We saw that there is a spontaneous movement of a substance from a region of high concentration to a region where its concentration is low. मतलब इसकी कंसंट्रेशन जहाँ ज़्यादा है वहाँ से कम कंसंट्रेशन की ओर फ्लो क्या है? diffusion है। जैसे हम कोई रूम में कोई अगरबत्ती लगाते हैं, कोई अगरबत्ती लगाई तो उसके जो एसेंस है पूरे रूम में फैल जाती है, उसकी खुशबू फैल जाती है। तो ये क्या है? एक diffusion है।
या किसी ने कोई परफ्यूम लगाया, उसकी खुशबू भी सब जगह आ जाती है, तो ये क्या है, एक diffusion है। Electrical charge selective permeable made up of lipid and protein. जो plasma membrane है वो किसकी बनी होती है, लिपिड और प्रोटीन की, सेलेक्टिवली परमेबल है और इलेक्ट्रिकल चार्ज है। एक्चुअल में लाइफ क्या है, लाइफ क्या है, डिसबैलेंस ऑफ चार्ज ही क्या है, लाइफ है। ये क्या है, जब कोई सीटी स्कैन कराते हैं तो ये क्या है, लाइफ, लिविंग, लिविंग को शो करती है, और जब ये हो जाता है तो क्या, डेड। ये क्या है, potential difference of charge is life. Nestle Kramer, Kramer ने उसको Cell Membrane का नाम दिया, प्लाज्मा लेमा बोला प्लो ने। सैंडविच मॉडल किसने दिया, डैनियली ओ एंड डेवसन। डैनियल और डेवसन ने कहा कि plasma membrane सिर्फ एक सैंडविच के बराबर समान है। सैंडविच क्या होती है, ब्रेड के बीच में, ये दो ब्रेड है, ब्रेड के बीच में कुछ भी रख दो, आलू, प्याज, पनीर, तो क्या सैंडविच बन जाता है ना। तो इस सैंडविच मॉडल दिया डैनियली और Davson. Unit membrane concept by Robertson. Robertson ने दिया यूनिट मेम्ब्रेन कॉन्सेप्ट। उन्होंने कहा कि ये एक इकाई की तरह काम करती है, मतलब लिपिड और प्रोटीन की जो बनी हुई स्ट्रक्चर है ये एक इकाई की तरह है। और सब ऑर्गेनेलिज्म में या सब ऑर्गन में जहाँ भी plasma membrane होती है वो लिपिड और प्रोटीन की एक यूनिट की बनी होती है, जिसमें प्रोटीन बाहर की साइड प्रोटीन और अंदर की साइड लिपिड। ये क्या है, प्रोटीन लेयर। एक यूनिट मेम्ब्रेन की तरह ये काम करती है, कि कंटिन्यूअस लेयर में नहीं मिलती है, उसे कहते हैं mosaic model given by Singer Nicolson. उन्होंने बताया बताया कि plasma membrane लिपिड और प्रोटीन की बनी हुई होती है, जिसके बीच में दो लिपिड की लेयर बन, मिलती हैं, दो लिपिड की लेयर बन, मिलती हैं। और प्रोटीन दो तरीके से लगी होती हैं, एक तो बाहर और एक अंदर। जो बाहर लगी होती है उसे कहते हैं एक्सट्रिंसिक, और जो अंदर की साइड होती है उसे कहते हैं इंट्रिंसिक। लिपिड जो है पोलरिटी शो करता है, इसका बाहर का भाग को कहते हैं पोलर हेड, पोलर हेड जो होता है hydrophilic, hydrophilic, hydro means water, philic means lover, मतलब जो हाइड, जो वाटर के प्रति बाउंडेशन रखता है, जो बाउंडेशन रखता है वाटर के लिए, और इसको कहते हैं हाइड्रोफोबिक।
Hydrophobic, non polar portion, non polar, ये नॉन पोलर पार्ट होता है लिपिड का जो होता है hydrophobic. Hydro means water, phobic मतलब डर, मतलब जो जिसके वाटर के प्रति कोई बंधुता नहीं होती है, बाउंडेशन नहीं होती है। एक्चुअल में क्या है, सेल जो है ना सेवेंटी परसेंट वाटर की बनी होती है। बॉडी का लगभग कितना पार्ट है वाटर का, सेवेंटी परसेंट। जो plasma membrane है ये इसके रिक्वायरमेंट के अनुसार इसमें पानी होना चाहिए, क्योंकि वाटर की प्रकृति क्या होती है, घोलने की, हर चीज को खत्म करने की। लेकिन अगर इसमें सौ परसेंट पानी सेल के अंदर चला गया तो सेल खत्म, बस्ट हो जाएगी। इसीलिए इसको सेल की लिमिटेशन बनाए रखने के लिए plasma membrane का काम होता है। तो जो ये हाइड्रोफिलिक पोर्शन है ये तो क्या पानी को अट्रैक्ट कर रहा है, जो फोबिक है ये रिपेल कर रहा है। और प्रोटीन भी दो तरीके से लगी होती है, एक तो ये इंटरनल पार्ट बनाती है, इंटरनल पोर्शन, और ये पेरिफेरल पोर्शन बनाती है। जो ये इंटरनल पोर्शन बना रही है ये क्या है, होल टाइप स्ट्रक्चर बना लेती हैं। जो सॉल्यूट के जो पार्टिकल होते हैं उनकी एंट्री को क्या है, मेंटेन करती हैं। इसे सबसे एक्सेप्टेबल जो मॉडल है वो दिया सिंगर एंड निकोलसन ने, fluid mosaic model. Function, function क्या है plasma membrane का, give definite shape and size. Cell को क्या देती है, डेफिनेट शेप एंड साइज देती है। Give protection to the cell. Act as selectively permeable by two method, selectively permeable by two method, active transport and passive transport. Passive transport में एटीपी कंज्यूम नहीं होती है, एटीपी का यूज नहीं होता है, ठीक है, ये फ्री ऑफ कॉस्ट है। High concentration to lower concentration, मतलब सब्सटेंस के जहाँ हायर कंसंट्रेशन होती है वहां से लोअर कंसंट्रेशन की ओर फ्लो, ये पैसिव ट्रांसपोर्ट। लेकिन एक्टिव ट्रांसपोर्ट, एक्टिव ट्रांसपोर्ट होता है कम से, लो से हायर, क्योंकि प्रकृति का तो लो है, हायर से लो, और प्रकृति के लो के विपरीत जा रही है कोई चीज, मतलब यहाँ पे क्या एटीपी खर्च करने पड़ेंगे, यहाँ पे तो कुछ ना कुछ खर्च होगा तभी जो है ये ट्रांसपोर्ट हो सकता है, क्योंकि ये हो रहा है लो से हायर की ओर, तो इसमें एटीपी खर्च होती है। एंडोसाइटोसिस, plasma membrane के थ्रू फूड का इंटेक करना, फूड का इंटेक करना क्या है, endocytosis. Respiratory enzyme found on bacterial cell surface, bacteria cell surface की मेम्ब्रेन पर क्या मिलते हैं, रेस्पिरेटरी एंजाइम। क्यों? क्योंकि बैक्टीरिया सेल तो सिंगल मेम्ब्रेन की बनी हुई होती है, और जो भी बायोलॉजिकल स्ट्रक्चर, जो भी बायोलॉजिकल एक्टिविटी हो रही है वो होती है Cell Membrane पर। तो Cell Membrane पर स्ट्रक्चर मिलती है मीजोसोम, मीजोसोम जो माइटोकॉन्ड्रिया के समान है, तो रेस्पिरेशन होता है Cell Membrane पर।
Diffusion, diffusion क्या होता है? Flow substance from its higher concentration to its lower concentration. क्या है ये? Diffusion है। रेस्पिरेशन हमें हम इंटेक करते हैं ऑक्सीजन का और छोड़ते हैं CO2। क्योंकि एटमॉस्फेयर में ऑक्सीजन की मात्रा ज़्यादा है, ऑक्सीजन हम ले रहे हैं बॉडी में जो कंज्यूम हो रही है, और कंज्यूम होने के बाद जो वेस्ट प्रोडक्ट के रूप में CO2 निकल रही है, क्योंकि हाँ CO2 जो है बॉडी में कलेक्ट हो रही है और CO2 की परसेंटेज बॉडी में चूंकि ज़्यादा हो रही है, इसका प्रेशर बॉडी में ज़्यादा हो गया, तो हायर प्रेशर से लोअर प्रेशर की ओर फ्लो होगा गैस का, ठीक है, तो CO2 क्या बॉडी से बाहर निकल जाएगी। और ऑक्सीजन की शरीर में कमी है और एटमॉस्फेयर में ज़्यादा है तो ऑक्सीजन शरीर के अंदर चला जाएगा। तो ये क्या है? Diffusion. Something similar to this happen in cells when, for example, some substance like CO2, which is cellular waste and required to be excreted out by the cell. ये क्या है? एक सेलुलर वेस्ट है और इसे शरीर से बाहर निकालना होता है। Accumulate in high concentration inside the cell. Cell के अंदर ये हाई कंसंट्रेशन के रूप में एक्यूमुलेट हो जाती है, इकट्ठी हो जाती है। In the cell's external environment, the concentration of the CO2 is low as compared to the inside the cell. चूंकि एटमॉस्फेयर में तो 0.03% ही CO2 है और बॉडी में बहुत सारी इकट्ठी हो जाती है, तो बॉडी में प्रेशर ज़्यादा हो जाता है बाहर की अपेक्षा। As soon as there is a difference of concentration of CO2 inside and outside a cell, CO2 move out of the cell. CO2 क्या है? शरीर से बाहर आ जाती है from a region of high concentration to a region of lower concentration outside the cell by the process of diffusion. Similarly, oxygen enters the cell by the process of diffusion when the level or concentration of O2 inside the cell decrease. Thus, diffusion play important role in gaseous exchange between the cell as well as the cell and its en-, en-, external environment. It is diffusion. Osmosis. Osmosis is a special type of diffusion of water in which we saw only water percentage. ठीक है, ये osmosis जो है एक diffusion की स्पेशल टाइप है जिसमें हम सिर्फ वाटर की परसेंटेज देखते हैं। Water also obey the law of diffusion. The movement of water molecule through such a selective permeable membrane is called osmosis. The movement of water across the plasma membrane is also affected by the amount of substance dissolved in the water. Water क्या है, अपनी एक पोटेंशियल एनर्जी होती है, ठीक है। वाटर की पोटेंशियल एनर्जी सॉल्यूशन के पोटेंशियल एनर्जी से ज़्यादा होती है। सॉल्यूशन, पहले सॉल्यूशन समझते हैं। सॉल्यूशन होता क्या है? सॉल्यूशन होता है सोल्यूट प्लस सोलवेंट।
सोल्यूट, जो कुछ हमें घोलना होता है और जिसमें हमें घोलना होता है वो सोलवेंट। सोल्यूट बस सिंपल वे में समझ सकते हैं, जिसकी परसेंटेज कम होती है, कम होती है और जिसमें घोला जाता है जिसकी परसेंटेज ज़्यादा होती है वो सोलवेंट। सोल्यूट का मोलिकुलर साइज बड़ा होता है सोलवेंट की अपेक्षा। जैसे ये वाटर, ये वाटर है, वाटर में हमने शुगर मिला दी, चीनी, शुगर की मात्रा क्या है, कम है, ये क्या हुई सोल्यूट। किसमें मिलाया, वाटर में, वाटर क्या हुआ, सोलवेंट। ठीक है, मतलब जिसमें जो चीज घोली जाती है वो है सोलवेंट और जो घोल घोली जाती है वो solute. Thus osmosis is the passage of water from a region of high water concentration through a selective permeable membrane to a region of low water concentration till equilibrium is reached. Equilibrium मतलब समानता, जब तक कि वाटर की समानता दोनों तरफ समान नहीं हो जाती तब तक क्या है उसका diffusion होता है, किसका, वाटर का। It is known as osmosis. Hypotonic solution, hypo plus tonic, hypo means come, less, tonic means concentration, मतलब जिसकी कंसंट्रेशन कम हो, मतलब इसमें सोल्यूट मॉलिक्यूल कम है सोलवेंट की अपेक्षा, सोलवेंट ज्यादा है और सोल्यूट सोल्यूट कम है, सोल्यूट की परसेंटेज जिसमें कम हो। ऐसे एक सोल्यूशन में, hypotonic सॉल्यूशन में, ऐसे एक सॉल्यूशन में किसी सेल को डाला जाता है, मतलब क्या है, ये है hypertonic, hypertonic मतलब इसमें सोल्यूट की मात्रा ज्यादा है, सोल्यूट की परसेंटेज ज्यादा है, हायर साइड है। तो क्या होगा, क्योंकि हमने अभी देखा था वाटर कंसंट्रेशन हमें osmosis में देखनी है, तो वाटर कंसंट्रेशन किसमें ज्यादा है, वाटर कंसंट्रेशन इसमें ज्यादा है क्योंकि ये hypotonic है, इसकी कंसंट्रेशन कम है, वाटर कंसंट्रेशन ज्यादा है। तो क्या होगा, वाटर मॉलिक्यूल जो है सेल में जाने शुरू हो जाएंगे, सेल क्या होगी, स्वेल अप हो जाएगी। तो इस कंडीशन को कहते हैं hypotonic. If the medium surrounding the cell has a higher water concentration than the cell, meaning that the outside solution is very dilute. क्यों, इसमें solute molecule कम है। The cell wall, the cell, the cell will gain water by osmosis. तो osmosis के थ्रू क्या सेल जो के अंदर पानी जाना शुरू हो जाएगा। Such a solution is known as the hypotonic solution.
Hypertonic solution, hypertonic solution, hyper plus tonic, hyper means अधिक, higher side, tonic means concentration, मतलब जिसकी कंसंट्रेशन ज्यादा हो, मतलब वाटर की परसेंटेज लेस हो, कम हो, देन द सेल। और सेल के अंदर कैसा है? hypotonic. तो क्या होगा, सेल का वाटर बाहर निकलना शुरू हो जाएगा थ्रू द osmosis. तो इससे क्या होगा, सेल श्रिंक हो जाएगी, सेल श्रिंक हो जाएगी। तो इस कंडीशन को बोलते हैं hypertonic. If the medium has a lower concentration of water than the cell, meaning that it is a very concentrated solution, the cell will lose water by osmosis. Cell क्या करेगी, वाटर का लॉस करना शुरू कर देगी through the process of osmosis. Such a solution is known as the hypertonic solution. Isotonic solution, isotonic solution मतलब same, iso means same, tonic means concentration, मतलब जिनकी कंसंट्रेशन समान हो, सेल की भी और वो जो सॉल्यूशन ये बाहर लिया है इसकी भी कंसंट्रेशन समान हो, मतलब सेम। मतलब मान लिया तीन रुपए इसने दिए और तीन ही वापस ले लिए, तो क्या कुछ बेनिफिट हुआ? नहीं ना, कोई बेनिफिट नहीं हुआ। तो सेम सिचुएशन रहती है, ऐसी कंडीशन को बोलते हैं isotonic solution. If the medium has exactly the same water concentration as the cell, there will be no net movement of water across the cell membrane. Such a solution is known as the isotonic solution. ठीक है बच्चों, देखते हैं हमने आज क्या देखा। plasma membrane क्या होती है? सेलेक्टिवली परमेबल मेम्ब्रेन होती है। सेलेक्टिवली मतलब कुछ को तो परमिट करती है सोलूट के अंदर जाने का, कुछ को परमिट नहीं करती है, इसको बोलते हैं सेलेक्टिवली परमेबल मेम्ब्रेन। Diffusion क्या है? Movement of a substance from a region of high concentration to a region where its concentration is low. मतलब हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन की फ्लो किसी भी सब्सटेंस का, किसी सॉल्यूशन का is known as the diffusion. Function क्या होता है plasma membrane का? Give definite shape and size, give protection, selective permeable. Active transport क्या होता है? इसमें एटीपी खर्च होते हैं। पैसिव ट्रांसपोर्ट ऐसा ट्रांसपोर्ट जिसमें कोई एटीपी खर्च नहीं होते हैं, क्योंकि हाई कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन की ओर फ्लो हो रहा होता है। Endocytosis, uptake of food by the cell membrane is known as the endocytosis.
एक ये इंपॉर्टेंट है, fluid mosaic model given by Singer and Nicolson ने फ्लूइड मोजेक मॉडल दिया। Plasma membrane लिपिड और प्रोटीन की बनी हुई स्ट्रक्चर होती है। osmosis क्या है? स्पेशल कंडीशन ऑफ diffusion, जिसमें वाटर की कंसंट्रेशन दे, देखी जाती है। hypotonic सॉल्यूशन जो हायर hypotonic सॉल्यूशन जिसमें कंसंट्रेशन कम होती है, यानी वाटर परसेंटेज ज़्यादा होती है। isotonic सॉल्यूशन जिसकी कंसंट्रेशन समान होती है, hypertonic जिसकी कंसंट्रेशन ज़्यादा होती है। ठीक है बच्चों, आज का टॉपिक हम यही ख़त्म करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक में। तब तक पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए और खुश रहिए।